विल्कम पास्टोध और अज दर ना सब्सक्राइब करने वाले गडियर औरमधिocyट के डिफरंस के बारे में और बारे में इस वीडियो में भी हैं Music करेंगे ना कि इनके काम किस तरीके से करते हैं तो मिखेंड बारे में भी है कि परलगों सकतित जाये गाराण जिस Another वहां सभस्वाबअ के अधर रह साथ के अर्छे करें और क्यों वह जआ पस्राइं कमेंट करके ज़ूर बता है तो इस वीडियो को आकि तक देखे अब तो तुस्वसे पाले डिफेरंस में gust लगें अग्भा एक के हमारे अंगे अपर पहुंए का तुस्टे एच कि अधर में सिस्टम के अंदर दूसरा जब से बड़ा डिफरेंस है दोनों के अंदर वह हमारा फ्यूल कॉंड़िटी को सेफ करने के ऊपर अगर मैं जी डिये में बात करूं तो आपको जो है फ्यूल देखने को मिलती है वहीं पे जो है फ्यूल एफिशेंसी थोड़ा कम देखने को मिलेगी एस कंपेर टूजी इन पेट्रोल एंजन वहां क्योंकि वहां पे जो है हमारा चुर्ण करने का सिस्टम या फिर मैं का हूं जो लोड बेरियंट सिस्टम है वहां पर लगा हुआ है ले सिस्टम और फ्यूल इंजेक्टर है वहीं पे जो है आपके MPFI के अंदर जो है हमारे रेल है फ्यूल इंजेक्टर है उसके बाद जो है सिर्फ आपका एक ही पूरा सिस्टम में लगावा है जो हमारे फ्यूल कॉंटिटी को जो है हमारे फ्यूल टैंक से लेता है फ्यूल टै इस ट्रैकर स्टम बाहता हैं गारे 5 कि वहां पे आपको पमस्यंस कंपारिशन में जीदियाई beş एं अपे को मिलेंगे तो यह जो है और ऑप मिशन के दोरा इंशन कर मुद्द से देखा जाए तो तो ठोड़ा जीदियाई ₹ अबआछ प्रनीपोर नियार ज्युष करने इसकी अंदर जो हमारे sensors हैं, जो हमारे pumps हैं, वो जो है थोड़े महंगे हैं, क्योंकि हमें इसके अंदर आपको fuel control करना है, अलग अलग system है, तो इन components के बारे में जो है, आगे आने वाली कुछ videos में discuss करेंगे, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं, ताकि जब भी हम इस वीडियो डाले, तो आपके पास notification ज़दूर जाए, और वहीं पे जो है, हमारे MPFI system के, अगर मैं discuss करूँ, तो वहाँ पे जो आपको सस्ता पढ़ता है, क्योंकि, वहाँ पे हमारा कोई high pressure pump use में हो रहा, वहाँ पे हमारा कोई rail system इतना high pressure fuel को, जो atomized fuel को है, उसको hold नहीं क साथ करूँ, जो सबसे important है, इसके अंदर वो है हमारा, अगर मैं fuel ratios की बात करूँ, तो अगर मैं fuel ratios की बात करूँ, तो हमारा beach का point होता है, जिसको हम बोलता है, तो वो हमारा 14.7 is to 1 होता है, अगर मैं इसके बात करूँ, तो 14.7 pounds of air, चाहिए हमें 1 pound of fuel को जलाने के लिए, त हमारा एक और मोड आजाता है, जिसको हम बोलता है, जो हमारे cruise के समय बे जो है, यूज होता है, उसके अंदर जो fuel ratio होता है, वो हमारा 16 to 1 का ratio होता है, जहाब हमारा 16 pounds of air and 1 pound of oxygen हम जला रहे हैं, हमारे fuel को जलाने के लिए यूज कर रहे हैं, तो वो हमारे fuel की बचत बहुत जाएगा, लेकिन हमारा 16 to 1 का ratio होता है, तो वहाँ पे जो हमें lean और rich ही मिलता है, लेकिन GDI के अंदर जो हमें lean rich और ultra lean जो है, एक mode आगया है, जिससे हमारे fuel की quantity बहुत जादा सेव होती है, तो आशा करता हूँ आपको जो है, ये वीडियो अच्छी लगी होगी होगी है, कोई वीडियो अच्छी लगी है तो हमसे like कर सकते हैं, share कर सकते हमें दोस्तों के साथ, ताकि वो भी GDI और MPFI के सिस्टम के बीच में difference चांद सके, तब तक के लिए हमार चाल को subscribe कूर क्योंकि हर अफती ही हम ऐसी वीडियो से जालते रहते हैं, जाने बाते हैं, जाने बाते ह झाल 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